हाँ, तो आज अपन एक बहुत इंपॉर्टेंट कहते हैं ना मुद्दे पर बात करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं कि आपकी बीएसटीसी की जो 2023 बीएसटीसी थी उसकी 1st List आज जारी कर दी गई है। जैसा कि आप सबको पता है, आप सबने देख भी ली होगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन मेरी बातें थोड़ी ध्यान से आपको सुननी है और बिल्कुल भी घबराना नहीं है कि जो 1st List जारी करी है, ठीक है, इस 1st List में जिसका नाम आया बहुत अच्छी बात है, कॉन्ग्रेचुलेशन, बेस्ट विशेज आपको, और आप लाइफ में आगे बढ़ें। और मैं कहता हूं जल्दी से बीएसटीसी करके पहली जो नौकरी आने वाली साल डेढ़ साल छह महीने में जब भी वैकेंसी आए आप उसमें आपकी जॉब लग जाए, भगवान से यही प्रार्थना करते हैं और आपकी मेहनत वो उसमें रंग लाएगी। लेकिन बात यह है कि जिसका 1st List में नाम नहीं आया कोई बात नहीं, क्या फर्क पड़ता है, है ना। आपका प्रयास था, आपने अच्छा एफर्ट्स लगाए, काफी मेहनत की, कुछ मेहनत में कमी रह गई होगी, इस वजह से आपका 1st List में नंबर नहीं आया। और रही बात, फिर कुछ बच्चे कह रहे थे सर 1st List आ गई तो क्या सेकंड, बिल्कुल सही कहा आपने। 2nd List में इतना सा मैं कहना चाहूंगा कि 2nd List के में देखो ये आएगी जनवरी में, ठीक है, क्योंकि 1st List जब कंप्लीट हो जाएगी पूरे प्रोसेस बताऊंगा। मेरी बात को एक एक सेकंड को ध्यान से सुनो। मैं फिर बता दूं कि जिसने मेरी बात को ध्यान से सुना है उसका 1st List में नंबर आया है आज। कैसे बताओ, मैं जब से बीएसटीसी का पूरा बैच आपको करवाया था, नंबर 1 अपन रहे थे और अब अब की बार भी नंबर 1 रहेंगे, उसमें कोई डाउट नहीं। लेकिन मैंने ये कहा था कि लोग आपको कहते थे कि 350 नंबर ले आओ बस पास हो जाओगे, जबकि मैं कहता था 450 प्लस। और आप में से खूब सारे बच्चे कहते थे कि आज तक सर 400 प्लस किसी के आए हैं क्या? अरे भाई आए क्या नहीं, पाँच सौ पाँच सौ नंबर भी आए हैं और 400 की तो कट ऑफ रही है। देख लो 400 से नीचे किसी का नंबर नहीं है 1st List में, ये पता होना चाहिए आपको, ठीक है। इसलिए अब पढ़ने लगी है जनरेशन, अब ऑनलाइन स्टडी हो जाती है, घर बैठे बच्चे पढ़ लेते हैं। पहले में आज में क्या फर्क पड़ा, ये सबसे बड़ा फर्क ऑनलाइन स्टडी का पड़ गया। क्यों? और दूसरी बात, इतना अच्छा मटेरियल, इतना अच्छा कंटेंट घर बैठे मिल जाता है, तो गांव के लोग जो नहीं पहुंच पाते थे कॉलेजों में, मतलब सिटीज में नहीं पहुंच पाते महंगे महंगे इंस्टीट्यूशन में, तो फिर वो बेचारे ऐसे ही पढ़ते थे, तो फिर कट ऑफ डाउन रहती थी। अब वो बच्चे MV CLASSES जैसे यूट्यूब चैनल्स हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल सिंगल पैसा नहीं, कोई डिमांड नहीं, कोई मांग नहीं, आप जैसा कहो वैसा, उस हिसाब से जब बैठे बैठे पढ़े तो ऑफकोर्स ही बात है 400 प्लस तो कट ऑफ जानी थी। और मैंने पहले ही कह दिया था आपको कि 400 से नीचे 350 तक ठीक है मामला, लेकिन उसमें भी देख लो आप समझ लो कि 350 से भी प्लस मतलब मतलब ही नहीं है, लेकिन 400 से नीचे भी मतलब नहीं रहा। तो ये चीजें हो गई जिसका आपको ध्यान रखना था, ये मैंने पहले भी कहा था। और इसके पीछे कारण क्या रहे, कारण ये रहे, मैंने आपको एक बात बताई थी कि आपको अगर जिंदगी में कोई सा भी एग्जाम पास करो, अगर उस एग्जाम में पास होना है तो आपको सभी सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे। लेकिन आप लोग क्या है कि इनके पास गए, इनके पास साढ़े तीन सौ लिया हो पक्का सिलेक्शन, तीन सौ साठ में तो पक्का ही हो जाएगा। इंग्लिश नहीं आ रही तो इंग्लिश को छोड़ दो, है ना, इंग्लिश नहीं आ रही तो अपने इंग्लिश को रहने दो। ये हाल नतीजा अब है। अब वो तीन सौ नब्बे नंबर लाके नहीं हुआ तो कैसे होगा भाई, तो इंग्लिश पढ़ लेता। अब आप बच्चों के कमेंट देखो, मैं नहीं कह रहा हूं, सबूत है आपके सामने, आप पेपर देख के आए हो। मैंने पूरे राजस्थान में, पूरे राजस्थान की बात कर रहा हूं, पूरे राजस्थान में मैंने इंग्लिश पर एक कैप्सूल बनाया, ठीक है, इंग्लिश पर एक कैप्सूल बनाया। देखो कि कितने लोगों ने, लाखों बच्चों ने इस कैप्सूल को लिया। इंग्लिश पर सिर्फ कंप्लीट इंग्लिश डाली और कितने क्वेश्चन आए, मैंने पंद्रह का कहा था, बच्चे तो कह रहे हैं सर पंद्रह प्लस आए। तो अगर इतने सारे क्वेश्चन, कितना मैंने इंग्लिश पे जोड़ दिया था, क्योंकि मुझे इस बीएसटीसी की नस नस का पता है, इसकी जड़ में मैं ग, ग, मतलब गया हुआ हूं। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि इंग्लिश भी साथ में अगर लेके चलते तो आज कितने आगे होते, समझ में आ गई। लेकिन खूब सारे बच्चों को यहां जब गए तो इंग्लिश रहने दो, अपना रहने दो, फिर चले गए डाउन। अब उन्होंने इंग्लिश के हाथ ही टच नहीं किया, सब टेंस ही नहीं आते, अरे टेंस पूरी पढ़ने क्या कौन रहा तेरे को, इस कैप्सूल को लेके चला जाता। लेकिन नहीं पढ़े तो अब मैं फिर बता दूं कि कोई दिक्कत नहीं है। अभी दो एक बच्चे मिले थे तो उनका 1st List में किसी का तो आ गया, दो, दो में से एक का नहीं आया। तो उसके बड़े भाई ने कहा कि मैंने तो पहले कहा था छोड़ना बी एस तो पीटीटी कर ले। अब वो बच्चा कह रहा है कि पीटीटी कर लूं, तो भाई पीटीटी कर ले, कंपटीशन तो वहां पर भी यही है, उल्टा इससे ज्यादा है। और मैं घर की बात बता दूं आपको, बहुत घर की बात है, ध्यान सुनना, कि बीएसटीसी जो करता है ना, बीएसटीसी के अंदर मैं आपको बता दूं पीटीईटी और बीएसटीसी में सबसे मुख्य फर्क क्या है। यहां पर कंपटीशन बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा हाई लेवल का है। इवन पीटीईटी के अंदर तो वो बच्चे भी हैं जो आरएस के अंदर जिनका नहीं हुआ, जिनका सेकंड ग्रेड में नहीं हुआ, फर्स्ट ग्रेड लेक्चर में, वो यहां आ जाते हैं और थर्ड ग्रेड के व्यक्ति सो ये सोचते हैं कि चलो एक थर्ड ग्रेड की पास कर लेते हैं। ये ऐसे होनहार बैठे हैं जिनको जी के यूं उंगलियों पे याद है, ठीक है ना। यहां पर थोड़ा सा कंपटीशन कम होने की वजह यह है कि बीएसटीसी वही वाली बात है, कहते हैं ना कि जाऊं तब तो छोटी खाटू क्यों जाऊं, बड़ी खाटू जाऊं, समझ पा रहे हो ना, ये बात है। मतलब कि छोटा तो क्या लूं तो फिर पूरा ही पकड़ूं। तो इसमें क्या होता है कि आपको पता है फर्स्ट ग्रेड भी दे सकते हो, सेकंड ग्रेड भी दे सकते हो, आप थर्ड ग्रेड भी दे सकते हो, सारे दे सकते हो, इसमें सिर्फ थर्ड ग्रेड दे सकते हो। और जो बीएसटीसी किया हुआ है वो ही बीएसटीसी वाली नौकरी दे सकता है, इसलिए कंपटीशन कम है, बहुत कम है, इससे तो बहुत कम है यहां पर, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको फिर घर की बात बता दूं, जिसका बीएसटीसी में नहीं हुआ उसको तो यहां जाना ही नहीं चाहिए। जब एक छोटा सा बीएसटीसी पेपर पास नहीं हुआ, बुरा मत मानना, बुरा मत मानना, सच्चाई है कि बीएसटीसी का अगर पेपर पास नहीं हुआ तो भाई तैयारी करने की जरूरत है, आप वापस बीएसटीसी को फाइट करो।
और एक छोटी सी जॉब सिक्योर करो थर्ड ग्रेड की, ठीक है ना। थर्ड ग्रेड के अध्यापक बनो, थर्ड ग्रेड के अध्यापक बन जाओ, फर्स्ट टू फिफ्थ तक के टीचर बन जाओगे, एक से पांचवी तक बिल्कुल प्रेशर नहीं, आराम से पढ़ोगे, बिल्कुल भी प्रेशर नहीं आएगा, आराम से पढ़ोगे बेझिझक। और इसमें क्या होगा, पांचवी तक के बच्चों को पढ़ा रहे हो तो खुद की स्टडी पर बिल्कुल जोर नहीं पड़ेगा, दम है तो इसके बाद में आगे अपने आप को मॉडिफाई कर लेना, सिविल सर्विसेज के कर लेना, या फिर जैसे यहां लग जाओ तब पीटीटी करके फिर से बीएड करके फर्स्ट ईयर सेकंड में चल जाना, ऑप्शन ही ऑप्शन, लेकिन एक जॉब सिक्योर करो, ठीक है। तो मैं आपको यही कहना चाहूंगा कि जिसने मेरी बात को, एक एक बात को सुना, एक एक बात को समझा, एक एक बात को माना, उन सब के डाइट कॉलेज मिले हैं, चार सौ साठ साठ नंबर भी उनके हैं, इतने सारे मैसेज मेरे पास फोन आ रहे हैं, समझ पा रहे हो ना। तो ये सब बेनिफिट क्या है, ये उनकी मेहनत का और मेरी हर बात को मानने का नतीजा है। टोटल लाइव टेस्ट दिए उन्होंने। लेकिन एक बार सुनो, मैं थोड़ी नॉलेज की बात करूंगा, उसके बाद में लास्ट में फिर आपको थोड़ी बातें और बताऊंगा कि भाई जिसका 1st List में नंबर आ गया, पहले उस बात को सुनना। तो 1st List में नंबर आ गया तो मैंने तीन चार बातें लिखी मुख्य मुख्य, उनको ध्यान देना आप। आपकी फीस जमा होगी तेरह हजार पांच सौ पचपन रुपए, पहले पूरी बात को सुनना है, फिर मैं वापस आऊंगा, जिनका 1st List में नंबर नहीं आया वापस आऊंगा। ये ऑनलाइन डिपॉजिट होगा जो आप ई मित्र से जमा करवा सकते हो, ठीक है ना, किसी भी ई मित्र के माध्यम से आप इसको ऑनलाइन जमा करा देना, तेरह हजार पांच सौ पचपन रुपए आपकी ऑनलाइन फीस जमा होगी, ठीक है। और ये भी, इसमें भी एक बात और है कि फीस डिपॉजिट कराने की भी डेट है, फीस डिपॉजिट कराने की डेट है सोलह दिसंबर, मतलब आज, आज सोलह दिसंबर होगी ना, तो सोलह दिसंबर से लेके छब्बीस दिसंबर तक ही है, तो ध्यान रखें आप। मैं तो कहता हूं जिसका नंबर आ गया आज ही चले जाओ, आज या कल के अंदर अंदर करवा दो। जिसको करना है बीएसटीसी, बनना है थर्ड ग्रेड टीचर, तेरह हजार पांच सौ पचपन रुपए जमा करा दो। डेट निकलने के बाद में आपकी फीस नहीं ली जाएगी और आपका अलॉटमेंट हो जाएगा निरस्त, समझ पा रहे हो ना। फिर आपका अलॉटमेंट का कोई मतलब नहीं है। इस साल की बीएसटीसी गई, इसलिए गलती मत कर देना। फीस डिपॉजिट आपको इस डेट का जोर ध्यान रखें, सोलह दिसंबर से लेकर छब्बीस दिसंबर। दूसरी मुख्य बात, फिर आपको ये काम सारा ऑनलाइन होना है, सारा काम मैं तो कहता हूं घर बैठे कंप्यूटर मत करना, गलती हो जाएगी। ई मित्र वाले के पास जाना, आराम से बिल्कुल अपने पूरे डॉक्यूमेंट लेके शांति के साथ बैठना, करा लेना। डॉक्यूमेंट अपलोड कराने की डेट, दूसरी बात है, वो तो था अपना फीस डिपॉजिट जो ऑनलाइन होगी, सेकंड डॉक्यूमेंट भी ऑनलाइन डिपॉजिट होंगे। इसमें आपने कैटेगरी भरी होगी ओबीसी, एसटी, एससी, जो भी जिस भी कैटेगरी हो, आपका कास्ट सर्टिफिकेट यानी जाति प्रमाण पत्र एक डॉक्यूमेंट, दूसरा डॉक्यूमेंट टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, तीसरा डॉक्यूमेंट आधार कार्ड भी लेके जाना है, चौथा आय प्रमाण पत्र बन जाता है छोटा, आपके गांव में सरपंच वगैरह साइन हो गया एक सेकंड बन जाता है, सिटी के अंदर अपने कहीं पर भी कचहरी वगैरह में हो जाता है, कोई खास टाइम नहीं लगता।
ये भी देख लेना, अगर मांग रहे हो तो मेरे हिसाब से ये भी मांग रहे हैं आय प्रमाण पत्र। और एक जो आपने रिजल्ट निकाला था आपने बीएसटीसी का, उसका प्रिंट आउट ले जाना। प्रिंट निकाला होगा ना आपने रिजल्ट का, जो आपके 400 नंबर आए जो भी आए, उसकी जो प्रिंट वाली स्लिप है वो जो भी कंप्यूटर स्लिप चल जाएगी वो, उसमें ओरिजिनल वैसे भी कुछ नहीं होता। ये चार पांच डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं, ओरिजिनल भी ले जाना, फोटोकॉपी भी साथ ले जाना, कोई दिक्कत नहीं है। ये डॉक्यूमेंट होंगे आपके अपलोड, ठीक है। और इस अपलोड कराने की भी डेट वापस ध्यान रखना 16 से 27, मतलब एक दिन ज्यादा। पिछली डेट क्या थी? 16 से 26, ये तो फीस जमा कराने की, एक दिन ज्यादा मान लो 27, मतलब लगभग आप तो एक दिन में काम करा के आ जाना। और खूब सारे ई मित्र वाले एक दिन में आपके काम भी कर देंगे, मतलब एक ही बंदा होगा वो, वो सारा काम आपका कर देगा। इसका विशेष तौर पर ध्यान रखना, डेट मत भूल जाना, 16 से 27 है, उसके बाद में मतलब नहीं रह जाएगा। ये डॉक्यूमेंट कर लेना अपने तैयार, ठीक है। अगली तीसरी खास बात है, सबसे इंपॉर्टेंट है कॉलेज रिपोर्टिंग। आपने अभी रिजल्ट देखा होगा तो रिजल्ट में आपके ऊपर नाम आ रहा होगा, आपके नंबर वगैरह तो आता नहीं है, लेकिन ऊपर नाम आते ही आपको ये पता चल रहा होगा कि ये फलां कॉलेज आपको मिल रही है, ठीक है ना। यानी जिसका लिस्ट में नाम है उसका कॉलेज का नाम भी है, सुनना पूरी बात, उसका उसमें कॉलेज का नाम भी है, तो आपको कॉलेज का साफ साफ नाम दिख रहा है। उस कॉलेज में सारे डॉक्यूमेंट लेके, कौन से डॉक्यूमेंट जो अभी मैंने बताए, ये सारे डॉक्यूमेंट लेके जाना है। जब आपका सब कुछ ऑनलाइन काम हो जाए ना, तब आपका जाति प्रमाण पत्र, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, आधार कार्ड, आय प्रमाण पत्र, बीएससी, ये सारे ओरिजिनल, ये तो खैर प्रिंट आउट है, ये सब ओरिजिनल भी साथ लेके जाना भाई, ये सब डॉक्यूमेंट अपने साथ लेके जाना है, ठीक है। यानी कि कॉलेज रिपोर्टिंग की डेट, अच्छा कॉलेज रिपोर्टिंग की भी डेट है एक दिन ज्यादा, 16 से 28, जैसे वो थी 16 से 26 फीस जमा, 16 से 27 एक दिन ज्यादा थी डॉक्यूमेंट जमा, उससे एक दिन ज्यादा और 16 से 28 यह आपके कॉलेज रिपोर्टिंग की डेट है। कॉलेज के अंदर जाना है कि ये लो साहब, ये फलाना आदमी आपके कॉलेज मेरा नंबर आया कि यस, जो डॉक्यूमेंट लाओ, ये लाओ, ये लो साहब आपके डॉक्यूमेंट, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाना है। मतलब डॉक्यूमेंट मांगेंगे वो तो उस कॉलेज में डॉक्यूमेंट लेके जाना कि वो सब डॉक्यूमेंट्स जो आपने ऑनलाइन डॉक्यूमेंट अपलोड किए थे, बट ओरिजिनल साथ लेके जाना, क्योंकि ऑनलाइन के टाइम पर तो चलो फिर भी ओरिजिनल नहीं थे, वहां तो ओरिजिनल नहीं थे, वहां तो फोटोकॉपी से भी वो तो सिर्फ नंबर डालेगा हो सकता है, लेकिन यहां पर आपके ओरिजिनल भी साथ लेके जाना है, क्योंकि कॉलेज वाले ओरिजिनल भी देखते हैं। ये गलती मत करना, वरना हो सकता है कहीं आपका अलग जिले में तो फिर डबल राउंड कट जाएंगे। मैं तो कहता हूं उस कॉलेज वाले से फोन पे पहले बात करके चल जाना, दिक्कत नहीं रहेगी आराम से। अगर दूर है भाई, किसी अलग जिले में आपका आया हो तो पहले बात कर लेना कि साहब आपके कॉलेज नंबर आया तो आप मिल जाएंगे, या फिर काम चालू है वगैरह, जो भी वाट एवर, कोई इशू नहीं रहे, इसलिए वो सब बात करके जा सकते हो। ऑनलाइन आपको उस कॉलेज के फोन नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाते हैं, तो आप आराम से गूगल पे सर्च कर, जो भी आप कॉलेज आए हो उस कॉलेज के कॉन्टैक्ट नंबर सर्च करके उनसे, प्रिंसिपल सर से या फिर जो भी वहां पर सर होंगे उनसे बात करके चल जाना मैम से कि भाई हम यहाँ आ रहे हैं तो आप कॉलेज का नाम आना चाहते हैं, हमारा नंबर आया है, तो क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके आए और कब आए, ठीक है, पूरा पूछ के जाना।
तो डॉक्यूमेंट्स का पता चल गया ना, क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है और ओरिजिनल लेके जाना। टीसी का कोई इशू नहीं है, कोई कोई कॉलेज टीसी मांगते हैं, लेकिन अगर वो आपका कहीं कॉलेज में कहीं जमा है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सीधी सी बात है भाई, टीसी अगर आपके पास में है तो साथ ले जाओ, ठीक है। क्यों? क्योंकि टीसी आपने जमा कहां कराई होगी, टीसी तो डिपॉजिट हो ही नहीं सकती। क्यों? क्योंकि अगर आपने रेगुलर कॉलेज कर रहे हो तब टीसी जमा होती है, और रेगुलर कॉलेज कर रहे हो तो फिर बीएसटीसी नहीं कर सकते। सीधी सी बात है, जो मैंने आपको पहले से ही कह रहा हूं कि दो रेगुलर डिग्री एक साथ नहीं कर सकते। तो अगर टीसी आपके साथ हो तो टीसी भी साथ में लेके चले जाना, जो ट्वेल्थ, जिससे ट्वेल्थ स्कूल की थी वहां मिल जाएगी। और ट्वेल्थ स्कूल में आपको एक ट्वेल्थ पास करने के बाद वो सर्टिफिकेट देते हैं आपका, कैरेक्टर सर्टिफिकेट, चरित्र प्रमाण पत्र, वो भी हो गया। सारे ले जाना, मतलब आप तो पूरी फाइल बना के लेके चल जाना, शानदार काम आपका हो जाएगा। ये बात है तीसरी बात। चौथी बात है ऑनलाइन स्लिप। ये जितना भी काम ऑनलाइन कर रहे हो इन सब ऑनलाइन स्लिप को सुरक्षित रखें अपने पास में, बड़ी काम आएगी। फीस वीस की सबकी ऑनलाइन स्लिप आएगी। कॉलेज अलॉटमेंट जहां जाओगे कॉलेज में, वहां पर जब रिपोर्टिंग करो कॉलेज में तो वो भी कुछ स्लिप लिप देंगे, वो सबको सुरक्षित रखना, मतलब उन सबको स्लिप को सुरक्षित आपको रखना है। ये चारों बातें आपको ध्यान देनी है जिसका 1st List में नंबर आ गया, ठीक है ना। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट कर देना, मैं सफिशिएंट इनफ। आप चारों ओर मत भागते फिरो कि वो देख लो अरे क्या वीडियो आ रहा है, क्यों मूर्ख बन रहे हो। जो मैं मैं जो बातें बताता हूँ, मेरी आदत नहीं है कि मैं एक टॉपिक के ऊपर बीस वीडियो बनाऊं, मेरी आदत नहीं है इस हिसाब की। मैं पूरी जानकारी एक ही वीडियो में देता हूं, बस that's it, उसके बाद कुछ है भी नहीं, ठीक है। बाकी आपकी आपके पास टाइम हो तो आप घूमते फिरो, इन सब की तैयारी कराओ। अब बात आती है कि जो कास्ट सर्टिफिकेट है, है ना, कास्ट सर्टिफिकेट जो है, कास्ट सर्टिफिकेट यानी कि जिसको कहा जाता है जाति प्रमाण पत्र, ये जाति प्रमाण पत्र ध्यान रखना छह महीने से अंदर बना होना चाहिए, छह महीने से ज्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, छह महीने से ज्यादा पुराना ना हो, ये ध्यान रखना। और मूल निवास प्रमाण पत्र भी ले जाना भाई, हाँ हाँ सुनो सुनो, यहां पर आपको मूल निवास प्रमाण पत्र भी लेके जाना है, मूल निवास प्रमाण पत्र, ठीक है ना, रेजिडेंट सर्टिफिकेट, मूल निवास प्रमाण पत्र भी आपको साथ में रखना है। ये सब मूल निवास और जाति प्रमाण पत्र में ज्यादा वक्त नहीं लगता। अगर आपके पास में मूल निवास तो खैर होगा ही, जाति प्रमाण पत्र अगर छह महीने से पुराना है तो आप इसको बनवा लो, कोई ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। जहां से आपने पहले बनवाया था वही बनवा लो, पांच सात दिन बन के तैयार हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना, आराम से हो सकता है। महीना भर टाइम है अभी आपके, सोलह से छब्बीस है ना, तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, सॉरी छब्बीस है, हाँ सोलह से छब्बीस है, तो आराम से एक महीना प्लस टाइम है, तो आराम से दस दिन में तैयार हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस ये डॉक्यूमेंट है एक बार आप तैयार कराओ जिनका 1st List में नंबर आया है।
इन बातों को, मेरी बातों को गौर से सुन लिया अगर तो कुछ भी नहीं सुनना। दो चार आठ दस अपने फोटो रोज होती है, फोटो खिंचा लेना, वैसे जरूरत तो नहीं है कहीं पर लगती है लेकिन खिंचा लेना। जो छोटी होती है अपनी ये है ना पासपोर्ट साइज फोटो, तो ये भी न्यू फोटो खिंचा लेना, जैसे आप अभी दिखते हो वैसी फोटो खिंचा लेना, आठ दस फोटो, ठीक है, काम आएगी। ये सब आपको ध्यान रखना है। एक फाइल बनाओ बढ़िया तरीके से, बड़े बच्चे बनो। खूब सारे बच्चों को मैंने देखा है एक थैली ले लेते हैं, उस थैली में यूं डॉक्यूमेंट डाल लेते हैं, आधे मुड़ जाते हैं, फट जाते हैं, कहीं थैली फट गई, गिर गई, तो आपको एक फाइल लेनी चाहिए। जो आजकल फाइल वैसी भी आती है, आपको पता है, ये एक फाइल है, इसके अंदर अंदर जो पेज होते हैं, ऐसे पेज, ठीक है ना, ऐसे पेज होते हैं, सब अलग अलग पेज हैं। जैसे वो अपन कवर चढ़ाते हैं ना, वैसे पन्नी के पेज, उस पन्नी में एक डॉक्यूमेंट एक एक पेज, जैसे अपन वो अपना होता है जब अपन बनाते हैं ना, वो क्या बोलते हैं, फोटो वाला, फोटो वाला जो बनाते हैं एल्बम, उस एल्बम की तरह आजकल तो आप इसे सजा सकते हो। एक एक पेज के अंदर एक एक डॉक्यूमेंट डाल दो और फाइल ऊपर से बंद हो जाती है, उस फिर उसको बैग में रख लो, आराम से जाओ, सेफ रहो। पेन पेंसिल साथ लेके जाया करो, कुछ काम सब कुछ इरेजर वगैरह चिपकाने के लिए गोंद वगैरह सब कहीं पर भी जाते हो तो एक सिस्टमेटिक ढंग से जाया करो, पढ़े लिखे लगना चाहिए, वरना फिर मांगोगे भैया पेन है क्या, भैया फोटो चिपकाने वाला है क्या, गम है क्या, रबड़ है क्या, सब ऐसी बात है, ठीक है, सब लेके जाया करो कहीं पर भी जाओ। तो ये तो कुछ बातें थी जिनका 1st List में नंबर आ गया उनकी। अब बात आती है कि 2nd List कब तक आएगी साहब, क्या पता गुंजाइश हो। तो मैं एक बात बता दूं कि 2nd List तब आएगी जब 1st List कंप्लीट एक बार कंप्लीट हो जाए। 1st List कंप्लीट हो रही है 26 27 तारीख तक, 28 तारीख तक कंप्लीट हो रही है। अपन देख लिया, देख लो बोले कि 28 दिसंबर तक डॉक्यूमेंट रिपोर्टिंग, कॉलेज रिपोर्टिंग का टाइम है, 27 तक ये था, 26 तक ये था, कुल मिला के 28 है। मतलब आपकी जो फर्स्ट 2nd List आने की चांस है जनवरी में 15 तारीख को भी आ जाए, पूरी जनवरी ना आए, फरवरी के फर्स्ट वीक में आ जाए, आधी फरवरी आ जाए, कोई कह नहीं सकता, थोड़ा आगे पीछे हो जाता, महीना डेढ़ महीना, वो ऐसा रूल है इसका, ऐसा ही मामला है। अगर नई सरकार बैठी है, कोई सिस्टम हो जाता है तो बात अलग है, जनवरी में आ जाए, कह नहीं सकते, लेकिन ये कि आएगी जनवरी में, इससे पहले नहीं आएगी। तो 2nd List जनवरी में अगर आती है तो आप ये मत सोच लेना कि हम तो पता नहीं हेडपंप हेडपंप उखाड़ लेंगे, ऐसा कुछ नहीं उखड़ेगा। उसमें क्या होगा कि बस अपना जो भी आपका नंबर है, नंबर क्या मैं आपको बता दूं, जनरल और ओबीसी इनकी कट ऑफ का रेशियो, हालांकि फिक्स कट ऑफ का पता नहीं है, लेकिन हाँ 400 प्लस रही है, 400 प्लस, इससे नीचे नहीं है। तो जिसके 370 हैं, 80 हैं, वो तो सोचो मत, कहता हूं 90 वाला भी मत सोचो, मत सोचो भले, क्योंकि अगर ये 400 प्लस का मतलब है 405, 407, 402 ऐसी कुछ है, ठीक है। तो अगर आपके 400 मार्क्स हैं तो 2nd List का इंतजार करो, वरना तो बात बनेगी नहीं। और वो भी अगर आपने ऑल राजस्थान कर रखा है, मेरी बात को उस टाइम पर अगर ध्यान से सुना था तब चांस है, वरना इसमें भी चांस नहीं है। क्यों नहीं है, मेरी बात सुनना। तो पहले एक बार वापस 400 वाली बात तो बाद में बताऊंगा, पहले इसकी बात करता हूं। तो जनवरी में तक अगर 2nd List आती है तो आप इंतजार ना करें। अगर आपके तीन सौ पचानवे नंबर हैं, तीन सौ पचानवे प्लस है, तो इंतजार थोड़ा बहुत कर सकते हैं, उनमें के चांस कम है मैं तो ये कहूंगा, क्योंकि दो चार नंबर कम आएंगे बस, पांच सात नंबर मान लीजिए आप, इससे नीचे डाउन नहीं जाने वाली 2nd List. इसलिए अपने अगर इतने हैं तो फिर रहने दो, लग जाओ वापस 24 के लिए, लग जाओ 24 के लिए, ठीक है। अब एक बात ये आई है सुनने में, सुनने में नहीं, बहुत ज्यादा बच्चों के कमेंट भी है कि साहब 400 नंबर हमारे हैं, 400 नंबर हमारे हैं, फिर भी, और एस टी एस सी से भी है, जबकि एस टी एस सी की तो जो कट ऑफ रहने के चांस है अभी सुनने में आ रहा है कि वो तीन सौ पचासी अस्सी पर रही है, पचासी अस्सी वालों का भी हो रहा है, है ना, पचासी सत्यासी मतलब पचासी प्लस मान लीजिए आप, 385 प्लस वालों का एस टी एस सी में हो रहा है। तो उस बच्चे के 400 है, लेकिन गलती क्या करी पता है, उस बच्चे ने यह गलती करी कि एस टी एस सी से तो एस, एस सी से था, वो एस सी से था, नंबर भी 400 है, 401 कुछ है या 400 है, लेकिन दिक्कत यह हो गई कॉलेज दो ही भर दी बस, कि मुझे तो यही कॉलेज चाहिए मेरे पास पास वाली। अब उन कॉलेज में उसका हुआ नहीं, उसने ऑल राजस्थान किया नहीं। अगर वो ऑल राजस्थान कर देता तो उस बच्चे का कहीं ना कहीं किसी ना किसी डिस्ट्रिक्ट में नंबर आ जाता, ये मैंने आपको पहले ही कहा था, ठीक है। तो फॉर्म भरते टाइम ऑल राजस्थान करना बहुत जरूरी था, ताकि कहीं ना कहीं नंबर तो आए, ये जरूरी है, नंबर चाहे थोड़ी बहुत कम भी है तो भी कहीं ना कहीं नंबर आ जाता। तो चलो खैर वो तो हो गई सो हो गई चूक, है ना, उसकी तो खैर कोई बात नहीं। तो 2nd List जनवरी तक आएगी, इंतजार ना करें, वही करें जिनके नंबर, अ, तीन सौ पचानवे प्लस, मतलब तीन सौ अट्ठानवे, तीन सौ अट्ठानवे, सॉरी क्या लिख रहा हूं मैं ना, 398 या ऐसा कुछ नंबर हो तो ही करें, या फिर 400 है तो ही करें भाई, वरना रहने दो। और दूसरी बात, इतने नंबर हो और ऑल राजस्थान भी किया हुआ हो, वो ही इंतजार करें, वरना रहने देना, रहने देना, नहीं आएगा नंबर, टाइम वेस्ट मत करो। अब आपको लगना चाहिए BSTC 2024, 2024, इसके लिए दिन रात एक कर दो। और मैं फिर बता दूं, चाहे कैसा भी पेपर आओ, कट ऑफ यही रहने वाली है, इससे नीचे नहीं जाएगी। मतलब वही वाली बात, 600 में से 600 में से 500 का टारगेट लेके चलो कि मुझे 500 या 500 प्लस नंबर लेके आना है, तब मैं सिक्योर हूं। मेरी बात को आप ध्यान से क्यों नहीं सुन रहे? 500 प्लस का मतलब ये ना सोचो कि क्योंकि 500 प्लस का सोचेगा 450 तो लेके आ ही जाएगा, 450 मत सोचो, थोड़ी 500 की लेके चलो ताकि 450 तक का रेशियो बिठा लेंगे अपन। अब मेरी बात सुनना कि 500 भी आएंगे, बिल्कुल आएंगे अगर आपने पूरी बात मानी है। और ऑल सब्जेक्ट में अगर आप पढ़ते हो, ऑल सब्जेक्ट में अगर आप एक जैसे हो, ऑल सब्जेक्ट अगर आप 100% पढ़े हो, दिल से पढ़े हो, दिल से, बिल्कुल दिल से, दिमाग से अगर पढ़े हैं कि नहीं मुझे सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं, तब आपके इतने भी आएंगे। इंग्लिश छोड़ देता हूं, थोड़ी बहुत रीजनिंग के दो तीन टॉपिक छोड़ देता हूं या छोड़ देती हूं, वो सर कह रहे थे ना छोड़ दो तो भी हो जाएगा, नहीं होगा बेटा, नहीं होगा, ठीक है ना। सभी सब्जेक्ट बराबर पढ़ने पड़ेंगे। क्यों पढ़ने पड़ेंगे? कि तू कितना ही पढ़ ले, हिंदी कितनी पढ़ ले, पचास बटा पचास थोड़ी आएंगे, एक आधा तो उसमें भी कटेगा ना, उसकी भरपाई कौन करेगा, फिर ये करेगा इंग्लिश वगैरह। इसलिए सभी को पढ़ना पड़ेगा, सभी सब्जेक्ट जिसने पढ़े हैं और जो सभी सब्जेक्ट में इंटेलिजेंट है आज वो साढ़े चार सौ, चार सौ साठ, चार सौ सत्तर और डाइट कॉलेज मिल में आज घर वालों का नाम रोशन कर रहा है। दूसरी बात ये, अरे भाई तुम बीएसटीसी अगर पढ़ोगे, पूरी बात सुनना, अगर आप बीएसटीसी एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, तो आपको पता आप क्या पढ़ रहे हो, इस बीएसटीसी के अंदर पढ़ क्या रहे हो आप, आप वही सिलेबस पढ़ रहे हो, पूरी बात को ध्यान सुनना, आप वही सिलेबस पढ़ रहे हो जो आपके आगे रीट लेवल फर्स्ट एंड सेकंड में आ रहा है, तो फिर क्यों नहीं पढ़ रहे मूर्खों? आप बीएसटी के साथ में रीट की भी तैयारी हो रही है, वही चीजें वहां आएगी, वही साइकोलॉजी है, वही हिंदी है, वही जीके। तो बताओ फिर तो ज्यादा मेहनत करनी चाहिए ना कि अरे यार सिर्फ बीएसटीसी एंट्रेंस एग्जाम के लिए नहीं पढ़ रहे हैं अपन, अपना तो बीएसटीसी पास होने के बाद में जो नौकरी पे फॉर्म भरेंगे उसके लिए भी तो ये चीजें काम आनी है, तो फिर क्यों नहीं पढ़ रहे? डबल फायदा है ना, एक तीर दो निशाने। इसलिए दिन रात एक करो, लेकिन हां अपने आप को डगमगाओ मत। पीटीटी तो इससे मुश्किल है, बीएसटीसी में रहो, मजबूती से इसको करो, हंड्रेड परसेंट आप इसमें इस बार पास होंगे, क्योंकि तजुर्बा भी है और मेरी बातों का असर भी होगा। और हां अब क्या होगा कि बीएसटीसी 2024 आने वाली है, चार पांच महीने मान के चलिए, और जनवरी से पूरी बात सुन लो, पांच दस दिन एक बार आप जब तक रजिस्टर वगैरह ले आओ, अपने आप को ठीक कर लो दस पांच दिन के अंदर, और रजिस्टर ले आओ, और मेरी खूब सारी बातें पहले पढ़ी हुई है तो आप रीजनिंग वगैरह पढ़ना शुरू कर दो। रीजनिंग मैंने कंप्लीट करवा रखी है, कंप्लीट सौ परसेंट, हालांकि करवा तो मैंने हिंदी भी रखी है, तो ये जो कंप्लीट करवा रखी है इनको आप पढ़ना शुरू करो। कब से? अभी से। कब से? अभी से। समझ में आ गई? फिर फिर वापस वही अभी जो मुंह बन रहा है ना छोटा सा, यार उसका तो हो गया, मेरा भी नहीं हुआ, मेरा हो जाता सही रहता, फिर मुंह बनाते फिरोगे। इसलिए इनको भी पढ़ना शुरू करो। और एक जनवरी से फर्स्ट जन 2024 बीएसटीसी का शानदार बैच बिल्कुल फ्री, वही झंडे गाड़ेंगे वैसे ही, ध्यान रखना क्यों कह रहा हूं, अब आएंगे कौन, बरसाती मेंढक, समझ में आ गई ना। ये लो साहब पांच सौ रुपए में कोर्स, ये लो चार सौ रुपए में, ये लो हजार बारह सौ रुपए, मूर्ख मत बन जाना। आधा अधूरा पढ़ लिया फिर यहां पढ़ने का मन नहीं करेगा कि वो यार वहां तो बहुत इजी बताया था, और तो इजी बताया तो क्वेश्चन तो एक भी नहीं आएगा बेटे, क्वेश्चन तो यहां से आएगा। पेपर देखा नहीं देखा, इसलिए ज्यादा इजी के चक्कर मत रहना। पेपर आएगा जैसा, हाँ हर लेवल का ध्यान रखा जाता है वो भी ध्यान रखेंगे। तो ये ध्यान रखना, एक जनवरी से जीके स्टार्ट करूंगा, जीके पूरा जीके एकदम न्यू, क्योंकि बदल गया। राजस्थान जीके कंप्लीट MV CLASSES के ऊपर, अब वो सिर्फ बीएसटीसी के लिए नहीं होगा राजस्थान जीके, ये जो राजस्थान जीके होगा ये सिर्फ बीएसटीसी के लिए नहीं होगा, बीएसटीसी के लिए तो होगा ही होगा सौ परसेंट, लेकिन ये आपके बीएसटीसी के साथ में जो राजस्थान एलडीसी कर रहा है, जो राजस्थान पटवार की कर रहा है, जो वीडियो की कर रहा है, जो आरएस की कर रहा है और जो थानेदार की कर रहा है, सभी एग्जामों के लिए हंड्रेड परसेंट पढ़ेंगे अपन, तो लेवल अपना एक जैसा रहेगा, झंडे गाड़ने, ठीक है ना। इसके लिए तय मेहनत करनी, किसी से कोई कोर्स परचेज करने की जरूरत नहीं है। बीएसटीसी छोटा सा एग्जाम है, प्यारा सा एग्जाम, आराम से पांच सौ नंबर लाए जा सकते हैं। शर्त एक ये सभी सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे। और इंग्लिश में जो टॉपिक तीन चार करवाए कर लो, आपको टेंस करवा दिए गए हैं, आपको एक्टिव एंड पैसिव करवा दिए गए हैं, और डायरेक्ट इनडायरेक्ट लगभग कंप्लीट है, लेकिन मैं दो तीन बहुत ज्यादा बिजी हो गया इसलिए नहीं अपलोड कर पा रहा हूं, लेकिन एक दो दिन इसको अपलोड कर दूंगा। और धीरे धीरे ये टॉपिक पढ़ते जाओ, फिर वापस ऐसी तैयारी करेंगे, लास्ट में कैप्सूल सीरीज भी चलाएंगे, मतलब जितने एफर्ट्स लगाएंगे वो लगाएंगे। ऑनलाइन पढ़ते जाओ, लेकिन ऑनलाइन लाइव टेस्ट भी लेना है, लेकिन दिन रात एक करनी है। अभी से, अभी से आपको लगना पड़ेगा, एक भी दिन मिस नहीं करना है, एक भी दिन मिस मत करना, दिन बड़े जल्दी निकल जाएंगे। अगर बीएसटीसी चौबीस में फाइट करना है तो बस अभी से लग जाओ, ठीक है। और दूसरी बात, आप बीएसटीसी की तैयारी नहीं कर रहे हो, आप रीट की भी तो साथ में तैयारी कर रहे हो, क्योंकि यही चीजें वहां आ रही है आपके, ठीक है, इसका ध्यान रखना है। बाकी मेरे लायक कोई हेल्प हो, बाकी घबराना नहीं है कि यार नहीं हुआ, कोई बात नहीं यार, लोग तो तीन तीन बार नहीं होता तो भी पीछे पड़ जाते हैं, आप तो फर्स्ट टाइम दिया आपने, कोई दिक्कत नहीं है, कुछ गलतियां रही है, आपने कोई छोटी मोटी बात दूसरों की मानी है, इस वजह से कमजोर रह गए, छोटे मोटे मार्क्स कम रह गए, कोई दिक्कत नहीं है, मैं बैठा हूं, कोई चिंता वाली बात नहीं है। कोई भी डाउट हो तो कमेंट कर देना, कोई भी हेल्प चाहिए बता देना। दो हज़ार चौबीस में फिर झंडे गाड़ेंगे, बीएसटीसी में पांच सौ प्लस नंबर दिलवा के रहूंगा, बेफिक्र रहो, मस्त रहो, ठीक है, ये बात है। ओके।